इप्टा याने भारती जन नाटिस संग द्वारा बोल की लब आजाद है देरे नाटक का मंचन राजधानी में किया गया नाटक देश की वबस्था पर वार करता हुआ नजर आया नाटक को देख कर दर्सकों ने लोकतंतर की ताकत को भी याद किया इसके साथ ही कलकारों ने म कवीता पोस्टर प्रदरशनी भी प्रदर्शीद की गये मंच पर एक शासक दिखाये देता है जो चाहता है कि वो जो कहे उसकी बात का जनता पालन करे शासक क्रू रहता है और अपने राजे में ताना शाही करता है उसका मानना होता है कि वह राज का राजा है तो उसकी मर्जी से ही पूरी प्रक्रिया होनी चाहिए अगर वह दिन को रात कहे तो जनता बिना कुछ कहे उसकी बात मान ले ऐसा कुछ दिन चलता है और शाशक की ताना साही और कुरूरता बढ़ती जाती है शाशक की ऐसी मांसिक्ता देख जनता में विद्रो की भावना उमरती है और शासक के शासन का अंत कर देती है यह नजारा जियन पांडे स्कूल के अडिटोरियम में देखनी को मिला मंचपर भारत्य जन नाट्य संग इप्टा द्वारा रायपुर द्वारा बोल की लब आजाद है तेरे का मंचन क्या गया नाटक बोल की लब आजाद है तेरे के माध्यम से देश की सासन विवस्था पर वार गया गया कि किस प्रकार सत्ता पाने के बाद यहां का कानून जनता का ही शोशन करने लगता है यह नाटक वरिष्ट कवी मनमोहन के नाटक खुर्शी और कोरस पर आधारित है इसकी परिकलपना निर्देशन मिनहाज असद ने किया नाटक में अंधेरे काले दिनों अभिवैक्ती की स्वतंतरता पर हमला और सार्थक कर्म पर प्रतिबंध जैसी विवस्था पर कटाक्ष किया गया है इस प्रयोग को विस्तार देने हेतू इसमें कव्यांस वर कविताय भी जोड़ी गई है जिद रही है आत्मी की दोटिया बिद रही है आत्मी की बोटिया इन तुदुष्ट भर रहे हैं बोटिया रूट दाए राच ओकतम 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 हमेरी कसम यह आयजन इट्टा की प्लेटिनम जिबली के असर पर हो रहा है अभी कुछ दिन पहले पटना में इट्टा का बहुत बड़ा नैशनल सेलिबरेशन हुआ प्लेटिनम जिबली के आयजन के असर पर क्यूंकि इट्टा ने 75 वर्ष अपने पूरे किये हैं और इट्टा देश की एक मात्र ऐसी सांस्कृतिक संसा है जिसने आजादी की लड़ाई में हिस्सा लिया था और आज भी इट्टा काम कर रही है तो उन्हीं कामों को याद करते हुए ये हम लोग आयोजन आज किये हैं मंच पर कई जाने माने नाटक कारों ने अभने किया मंच के अलावा इस मौके पर भिलाई इट्टा के कलकारों द्वारा जन गीतों की प्रस्तूति और कवीता पोश्टर प्रदर्शनी का आयोजन भी किया गया देश टीवी के लिए एमकोल लईया की रिपोर्ट